आइए सीखें टेक वाले phrasal verbs, जिसे जानना आपके लिए बेहद ज़रूरी है, क्योंकि ये ऐसे phrasal verbs हैं जो हमारे डेली लाइफ में बहुत ज़्यादा इस्तेमाल किए जाते हैं। अगर हम बात टेक समथिंग बैक की करें तो इस वर्ड का मीनिंग होता है वापस लेना, यानी कोई इंसान कोई चीज़ किसी को दिया, अब उसे वापस ले रहा है, तो वहां पर हम कहेंगे टेक समथिंग बैक। जैसे मान लीजिए अगर आपको कहना हो मैंने धोबी की दुकान से अपना जैकेट वापस लिया, तो इस सेंटेंस के लिए आप कहेंगे I took my jacket back from laundry, यानी मैं धोबी के यहाँ से अपना जैकेट वापस लाया। मान लीजिए अगर आपको कहना हो माफ करिए मैं अपना शब्द वापस लेता हूँ, या माफ करिए मैं अपना अल्फाज वापस लेता हूँ, तो इस सेंटेंस के लिए आप कहेंगे sorry I take my words back, यानी माफ करिए मैं अपने अल्फाज या अपने शब्द वापस लेता हूँ। तो फ्रेंड्स, उम्मीद करता हूँ कि आपने बड़े शानदार तरीके से सीखा कि टेक समथिंग बैक का मतलब होता है वापस लेना। अगर हम बात टेक फॉर की करें तो टेक फॉर का मतलब होता है के तरह समझना या के जैसा समझना, यानी रिगार्ड एज की जगह पर हम टेक फॉर का इस्तेमाल करते हैं। जैसे कई बार आपके लाइफ में ऐसा हुआ होगा कि आप कहीं रेलवे स्टेशन या बस स्टॉप पर किसी आदमी को आवाज़ देते हैं और जब वो आदमी आपकी तरफ देखता है तो आपको मालूम होता है कि वह आपका दोस्त नहीं है, यानी वह कोई और आदमी है। तो वहां पर आप ये सेंटेंस बोलते हैं, माफ करिए मैंने आपको अपना भाई समझा, या माफ करिए मैंने आपको अपना दोस्त समझा। तो यहीं पर हम कहेंगे टेक फॉर। जैसे मान लीजिए अगर आपको कहना हो माफ करिए मैंने आपको अपना दोस्त समझा, तो इस सेंटेंस के लिए आप कहेंगे sorry I took you for my friend, माफ करिए मैंने आपको अपना दोस्त समझा। मान लीजिए अगर आपको कहना हो मैंने उसे अपना भाई समझा, तो इस सेंटेंस के लिए आप कहेंगे I took him for my brother, यानी उस आदमी को मैंने अपना भाई समझ लिया। मान लीजिए अगर आपको कहना हो क्या आप मुझे एक बेवकूफ़ समझते हैं, तो इस सेंटेंस के लिए आप कहेंगे do you take me for a fool, यानी क्या आप मुझे बेवकूफ़ समझते हैं। तो फ्रेंड्स, उम्मीद करता हूं कि आपने बड़े शानदार तरीके से सीखा कि टेक फॉर का मतलब होता है किसी इंसान को कुछ समझ लेना। अगर हम बात Take aside की करें तो Take aside का मतलब होता है किसी को अकेला करना, यानी कई बार आपके अपने लाइफ में ऐसा होता है कि कोई इंसान ग्रुप में है और आप उससे कोई खास बात करना चाहते हैं या कोई राज की बात करना चाहते हैं, तो आप उस आदमी को भीड़ से अकेले करते हैं, यानी उसको साइड में बुलाते हैं, तो वहीं पर हम कहते हैं Take aside. जैसे मान लीजिए अगर आपको कहना हो मैंने उसे साइड में बुलाया या किनारे बुलाया या अकेले में बुलाया, तो इस सेंटेंस के लिए आप कहेंगे I took him aside, यानी वह कई लोगों के बीच में खड़ा था और मैंने उसे एकांत में बुलाया, अकेले में बुलाया या किनारे बुलाया। मान लीजिए अगर आपको कहना हो कप्तान ने बॉलर को किनारे बुलाया, यानी कप्तान ने बॉलर को लोगों के ग्रुप से किनारे बुलाया ताकि वो अकेले में कुछ खास बात कर सके। तो इस सेंटेंस के लिए आप कहेंगे the captain took the bowler aside, यानी कप्तान ने बॉलर को किनारे बुलाया या एकांत में बुलाया या अकेले बुलाया। अगर हम बात Take back की करें तो Take back का मतलब होता है किसी को चौंका देना, यानी शॉक समवन। कई बार हमारे लाइफ में ऐसा होता है कि कोई आदमी अचानक आकर हमको चौंका देता है या कोई अजूबा काम करके हमको चौंका देता है, तो वहीं पर हम कहते हैं Take अबैक। मान लीजिए अगर आपको कहना हो वह अचानक आकर मुझे चौंका दिया, तो इस सेंटेंस के लिए आप कहेंगे he took me aback to come suddenly, यानी वह अचानक आकर मुझको चौंका दिया। तो उम्मीद करता हूं कि आपको Take अबैक का मतलब समझ में आया कि Take अबैक का मतलब होता है किसी को चौंका देना, यानी किसी को शॉक कर देना। अगर हम बात Take टू की करें तो Take टू का मतलब होता है कोई आदत डालना, यानी मेक अ हैबिट। जैसे मान लीजिए अगर आपको कहना हो मैं गर्म पानी पीने का आदत डाल रहा हूँ, तो इस सेंटेंस के लिए आप कहेंगे I am taking to drinking warm water, यानी मैं गर्म पानी पीने का आदत डाल रहा हूँ। हो सकता है आप सोचे कि मैंने यहाँ टू के बाद आईएनजी फॉर्म कैसे बोल दिया, यानी मैंने कहा टू ड्रिंकिंग। बहुत सारे लर्नर ये सोचते हैं कि टू के बाद सिर्फ वर्ब का फर्स्ट फॉर्म आना चाहिए, आईएनजी फॉर्म नहीं आता, जबकि ऐसा सोचना सरासर गलत है। ये सच है कि टू के बाद ज़्यादातर वर्ब का फर्स्ट फॉर्म आता है, लेकिन ये भी सच है कि टू के बाद वर्ब का आईएनजी फॉर्म भी आता है, यानी टू के बाद जेरंड का इस्तेमाल किया जाता है। अगर आप भी इस बात को लेकर कंफ्यूज हैं तो मैंने इस पर एक खास वीडियो बनाया है जहां मैंने किताबों से प्रूफ दिखाया है कि आप टू के बाद आईएनजी फॉर्म का इस्तेमाल कर सकते हैं। अगर आप वो वीडियो देखना चाहते हैं तो मैंने ऊपर आई के सिंबल में उस वीडियो को रखा है। मान लीजिए अगर आपको कहना हो आपको सुबह में उठने की आदत डालनी चाहिए, तो इस सेंटेंस के लिए आप कहेंगे you should take to waking up in the morning, यानी आपको सुबह में उठने की आदत डालनी चाहिए। मान लीजिए अगर आपको कहना हो आपको इन चीजों का आदत डाल लेना चाहिए, तो इस सेंटेंस के लिए आप कहेंगे you should take to these things, यानी आपको इन चीजों का आदत डाल लेना चाहिए। तो फ्रेंड्स उम्मीद करता हूँ कि आपने Take टू का मतलब समझा कि Take टू का मतलब होता है किसी चीज की आदत डालना या आदत बनाना। अगर हम बात टेकअप की करें तो वह टेकअप का मतलब होता है दोबारा शुरू करना, यानी किसी काम को दोबारा शुरू करना। जैसे मान लीजिए अगर आपको कहना हो मैं phrasal verbs वाले लेसन को दोबारा शुरू करने जा रहा हूँ, तो इस सेंटेंस के लिए आप कहेंगे I am going to take up phrasal verbs lesson, यानी phrasal verbs वाले लेसन को मैं दोबारा शुरू करने जा रहा हूँ। मान लीजिए अगर आपको कहना हो मैं ग्रामर का क्लास दोबारा शुरू करना चाहता हूँ, तो इस सेंटेंस के लिए आप कहेंगे I want to take up grammar class, यानी मैं ग्रामर के क्लास को दोबारा शुरू करना चाहता हूँ। तो फ्रेंड्स, उम्मीद करता हूँ कि जब कभी भी आपको ऐसा सेंटेंस बोलना हो जहाँ आपको कहना हो किसी काम को दोबारा शुरू करना यानी स्टार्ट अगेन, तो वहां पर आप टेकअप का इस्तेमाल करेंगे। अगर हम बात टेक ओवर की करें तो टेक ओवर का मतलब होता है कंट्रोल पा लेना, यानी किसी पर काबू पा लेना। जैसे मान लीजिए अगर आपको कहना हो मैंने हालात पर काबू पा लिया है, तो इस सेंटेंस के लिए आप कहेंगे I have taken over the situation, यानी मैंने हालात पर काबू पा लिया है। मान लीजिए अगर आपको कहना हो इस घोड़े को कौन काबू कर सकता है, तो इस सेंटेंस के लिए आप कहेंगे who can take over this horse, यानी इस घोड़े को काबू में कौन कर सकता है या इस पर कौन कंट्रोल पा सकता है। मान लीजिए अगर आपको कहना हो इस पर काबू पाना बहुत मुश्किल है, तो इस सेंटेंस के लिए आप कहेंगे it is very hard to take over it, यानी इस पर काबू पाना या इस पर कंट्रोल पाना बहुत मुश्किल है। अगर हम बात Take out की करें तो Take out का मतलब होता है बैंक से पैसा लेना, और यहाँ बैंक से पैसा लेने का मतलब कर्ज लेना, यानी लोन लेने के लिए हम Take out का इस्तेमाल करते हैं। जैसे मान लीजिए अगर आपको कहना हो मैंने इस बैंक से पैसा ले रखा है या मैंने इस बैंक से पैसा लिया हुआ है, तो इस सेंटेंस के लिए आप कहेंगे I have taken out a loan from this bank, यानी इस बैंक से मैंने कर्ज ले रखा है या पैसा ले रखा है। मुझे बिजनेस शुरू करने के लिए बैंक से पैसा लेना पड़ा, यानी बैंक से कर्ज लेना पड़ा, तो इस सेंटेंस के लिए आप कहेंगे I had to take out a loan to start my business, यानी मुझे अपना बिजनेस शुरू करने के लिए बैंक से कर्ज लेना पड़ा या बैंक से लोन लेना पड़ा। तो फ्रेंड्स, उम्मीद करता हूं कि आपने बड़े शानदार तरीके से सीखा कि Take out का मतलब होता है बैंक से कर्ज लेना या बैंक से पैसा लेना। यहाँ मैं आपको बता दूं Take out का एक और मीनिंग होता है जो होता है मारना, यानी वर्ड किल के जगह पर हम Take out का इस्तेमाल करते हैं। जैसे मान लीजिए अगर आपको कहना हो वह पुलिस के द्वारा मारा गया, तो इस सेंटेंस के लिए आप कहेंगे he was taken out by the police, यानी वह पुलिस के द्वारा मारा गया। मान लीजिए अगर आपको कहना हो वह एक हत्यारा के द्वारा मारा गया, तो इस सेंटेंस के लिए आप कहेंगे he was taken out by a killer, यानी वह एक किलर के द्वारा मारा गया। हो सकता है आप सोचिए कि मैंने वाज वर के साथ वर्ब का थर्ड फॉर्म क्यों बोला, यानी मैंने कहा वॉज टेकन, ऐसा क्यों? तो फ्रेंड्स, मैं आपसे कहूंगा ये सेंटेंस पैसिव वॉइस का पास्ट इंडेफिनिट है, जहां वाज वर के साथ वर्ब का थर्ड फॉर्म का इस्तेमाल किया जाता है। तो उम्मीद करता हूं कि आपने बड़े शानदार तरीके से Take out का मतलब समझा।
अगर हम बात टेक अपार्ट की करें तो टेक अपार्ट का मतलब होता है किसी चीज के हिस्से को अलग-अलग करना, यानी किसी सामान के पार्ट पुर्जा को अलग-अलग करना। जैसे अक्सर आप दुकान पर देखते होंगे कि कोई मोबाइल बनाने वाला या कोई इलेक्ट्रॉनिक चीज बनाने वाला जब उसे बनाता है तो उसके पार्ट्स को अलग-अलग कर देता है, तो वहीं पर हम कहते हैं टेक अपार्ट। जैसे मान लीजिए अगर आपको कहना हो आपका मोबाइल बनाने के लिए मुझे इसके पुर्जे को अलग-अलग करना पड़ा, तो इस सेंटेंस के लिए आप कहेंगे I had to take your mobile apart to fix it, यानी आपके मोबाइल को बनाने के लिए मुझे इसके पार्ट को अलग-अलग करना पड़ा। मान लीजिए अगर आपको कहना हो मैंने इस मशीन के पुर्जे को अलग-अलग कर दिया है, तो इस सेंटेंस के लिए आप कहेंगे I have taken this machine apart, मैंने इस मशीन के पुर्जे को अलग-अलग कर दिया है। मान लीजिए अगर आपको कहना हो इस मिक्सर मशीन को बनाने के लिए इसके पार्ट्स यानी पुर्जे अलग-अलग करने होंगे, तो इस सेंटेंस के लिए आप कहेंगे I will have to take this mixer machine apart to fix it, यानी इस मशीन को बनाने के लिए मैंने इसके पार्ट यानी पुर्जे को अलग-अलग कर दिया है। तो फ्रेंड्स उम्मीद करता हूं कि आपको टेक अपार्ट का मतलब समझ में आया कि किसी सामान के पुर्जे को अलग-अलग कर देना। टेक आफ्टर प्लस समबडी का इस्तेमाल हम तब करते हैं जब हमें कहना हो कोई इंसान किसी से बहुत हद तक मिलता है, यानी मिलता जुलता है। अब यहाँ मिलने से मैं आपको एक बात बता दूं, चाहे वो इंसान शकल सूरत में मिलता हो या उसकी बोली या काम करने के तरीका से मिलता हो, चाहे जैसे भी मिले, आप इस टॉपिक का इस्तेमाल कर सकते हैं। जैसे मान लीजिए अगर आपको कहना हो वह बिल्कुल अपने माँ पर गई है, तो इस सेंटेंस के लिए आप कहेंगे she take after her mom, यानी बिल्कुल अपने माँ पर गई है। यहाँ मैंने बोला बिल्कुल अपने माँ पर गई है, तो यहाँ मेरे कहने का मतलब है कि इसकी आदतें बिल्कुल इसकी माँ के जैसे है। मान लीजिए अगर आपको कहना हो तुम बिल्कुल अपने पापा पर गए हो या तुम बिल्कुल अपने पापा से मिलते हो, तो इस सेंटेंस के लिए आप कहेंगे you take after your dad, यानी तुम बिल्कुल अपने पापा पर गए हो। मान लीजिए अगर आपको कहना हो तुम बिल्कुल अपने भाई के जैसे हो या तुम बिल्कुल अपने भाई से मिलते जुलते हो, तो इस सेंटेंस के लिए आप कहेंगे you take after your brother, यानी तुम बिल्कुल अपने भाई पर गए हो। तो फ्रेंड्स उम्मीद करता हूं कि आपने पहला phrasal verb समझा कि टेक आफ्टर प्लस समबडी का इस्तेमाल हम तब करते हैं जब हमें कहना हो कोई इंसान किसी से बहुत हद तक मिलता जुलता है, यानी किसी इंसान का शकल सूरत या उसके काम करने का तरीका या उसके बोलने या उठने बैठने का ढंग बिल्कुल किसी के जैसा है। अगर हम बात टेक अवे प्लस समथिंग की करें तो टेक अवे प्लस समथिंग का इस्तेमाल हम तब करते हैं जब हमें कहना हो किसी इंसान से कोई सामान ले जाना या दूर करना या छीन लेना। जैसे मान लीजिए अगर आपको कहना हो वे लोग मेरा खिलौना छीन रहे हैं या मुझसे दूर ले जा रहे हैं, तो इस सेंटेंस के लिए आप कहेंगे they are taking away my toys, यानी वे लोग मेरा खिलौना छीन रहे हैं या मुझसे दूर ले जा रहे हैं। मान लीजिए अगर आपको कहना हो वह मेरा पासपोर्ट मुझसे दूर ले गया या मुझसे ले गया, तो इस सेंटेंस के लिए आप कहेंगे he took away my passport, यानी वह मेरा पासपोर्ट मुझसे दूर ले गया। कई बार ऐसा होता है जब आप किसी होटल में कोई खाने का सामान खरीदते हैं तो वो दुकानदार आपसे पूछता है कि खाना है कि ले जाना है, यानी यहीं पर खाना है या यहाँ से दूर ले जाना है। तो जब वो कहता है ले जाना है तो यहाँ पर आप Take अवे का इस्तेमाल कर सकते हैं। जैसे मान लीजिए अगर आपको कहना हो मैंने पिज्जा ले जाने के लिए ऑर्डर दिया था, तो इस सेंटेंस के लिए आप कहेंगे I ordered pizza to take away, यानी मैंने पिज्जा ले जाने के लिए ऑर्डर दिया था। यहाँ पर मैं आपको एक खास बात बता दूं, मैंने इस सेंटेंस में बोला दिया था, यानी इस सेंटेंस के लास्ट में आया था, लेकिन इस सेंटेंस को मैंने पास्ट इंडेफिनिट टेंस में ट्रांसलेट किया। तो अक्सर लर्नर इस बात को लेकर कंफ्यूज रहते हैं, उनको लगता है कि ये सेंटेंस प्रेजेंट परफेक्ट टेंस का है और इसका सही ट्रांसलेशन होना चाहिए I had ordered, यानी हैड के साथ थर्ड फॉर्म का इस्तेमाल करना चाहिए, जबकि उनका सोचना सरासर गलत है। अगर आप भी इस बात को लेकर कंफ्यूज रहते हैं तो मैंने इस पर एक खास वीडियो बनाया हुआ है और जहां मैंने किताबों से प्रूफ दिखाया है कि अगर किसी सेंटेंस के लास्ट में आता है या था, ई थी, ए थे, तो वो पास्ट परफेक्ट नहीं होता है, बल्कि वो पास्ट इंडेफिनिट टेंस होता है। तो मैंने इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में उस वीडियो का link दिया है। इसके अलावा ऊपर आई के सिंबल में भी मैंने इस वीडियो को रखा है, जिसे आप आसानी से देख सकते हैं। तो फ्रेंड्स, उम्मीद करता हूं कि आपने इस फ्रेज वर्ड को समझा कि Take अवे समथिंग का मतलब होता है किसी से कोई सामान दूर कर देना या ले जाना या अलग कर देना। अगर हम बात take down की करें तो take down का दो मीनिंग होता है। पहला मीनिंग है लिख लेना और दूसरा मीनिंग है किसी को नीचा दिखाना। जैसे मान लीजिए अगर आपको कहना हो कृपया इस पते को लिख लो, तो इस सेंटेंस के लिए आप कहेंगे please take down this address, यानी कृपया इस एड्रेस को लिख लो। मान लीजिए अगर आपको कहना हो रुको मुझे उसका नंबर लिख लेने दो, तो इस सेंटेंस के लिए आप कहेंगे wait let me take down his phone number, यानी थोड़ा इंतजार करो मुझे उसका फोन नंबर लिख लेने दो। तो उम्मीद करता हूं कि आपको take down का पहला मीनिंग समझ में आया कि जब आपको कहना हो लिख लेना तो आप take down का इस्तेमाल करेंगे। अगर दूसरे मीनिंग की बात करें जो है किसी को नीचा दिखाना, जैसे मान लीजिए अगर आपको कहना हो अक्सर अमीर लोग गरीबों को नीचा दिखाते हैं, तो इस सेंटेंस के लिए आप कहेंगे often the rich take the poor down, यानी अक्सर अमीर लोग गरीबों को नीचा दिखाते हैं। मान लीजिए अगर आपको कहना हो वह मुझे नीचा दिखाई, तो इस सेंटेंस के लिए आप कहेंगे शी टुक मी डाउन। हो सकता है आप सोचे कि मैंने यहाँ पर टुक क्यों लिखा, तो मैं आपसे कहूंगा ये सेंटेंस पास्ट इंडेफिनिट टेंस का है और पास्ट इंडेफिनिट टेंस में वर्ब का सेकेंड फॉर्म का इस्तेमाल होता है। मान लीजिए अगर आपको कहना हो किसी को नीचा मत दिखाओ, तो इस सेंटेंस के लिए आप कहेंगे don't take anyone डाउन, यानी किसी को नीचा मत दिखाओ। तो उम्मीद करता हूँ आपको Take down का मीनिंग शानदार तरीके से समझ में आया। अगर बात Take off की करें तो Take off का तीन मीनिंग होता है। पहला, किसी चीज का उतारना, जैसे बदन से कपड़ा उतारना, जूता उतारना, टोपी उतारना। और दूसरा मीनिंग होता है उड़ना और तीसरा मीनिंग होता है छोड़ना। आइए पहले दो एग्जाम्पल उतारने के लिए देखें। जैसे मान लीजिए अगर आपको कहना हो मेहरबानी करके अपना जूता निकाल दो या अपना जूता उतार दो, तो इस सेंटेंस के लिए आप कहेंगे please take off your shoes. मान लीजिए अगर आपको कहना हो मेहरबानी करके अपना टोपी निकाल दो, तो इस सेंटेंस के लिए आप कहेंगे please take off your cap, यानी मेहरबानी करके अपना टोपी निकाल दो। यहाँ मैंने Take off का इस्तेमाल उतारने या निकालने के लिए किया। अगर Take off का इस्तेमाल उड़ने के सेंस में करें, जैसे प्लेन 20 मिनट लेट से उड़ी, तो इस सेंटेंस के लिए आप कहेंगे the plane took off 20 minutes late, यानी प्लेन 20 मिनट लेट से उड़ी। मान लीजिए अगर आपको कहना हो प्लेन उड़ने वाली ही है, तो इस सेंटेंस के लिए आप कहेंगे the plane is about to take off, यानी प्लेन उड़ने वाली ही है। यहाँ इन दोनों सेंटेंस में Take off का इस्तेमाल उड़ने के लिए किया गया है। अगर बात छोड़ने की करें तो आप Take off का इस्तेमाल कर सकते हैं, जैसे वह वहां काम करना छोड़ दिया, तो इस सेंटेंस के लिए आप कहेंगे he took off working there, यानी वह वहां पर काम करना छोड़ दिया। मान लीजिए अगर आपको कहना हो मैं आधे घंटे बाद पार्टी छोड़ दिया, तो इस सेंटेंस के लिए आप कहेंगे I took off the party just after 30 minutes, यानी ठीक आधे घंटे बाद मैं वह पार्टी छोड़ दिया। तो फ्रेंड्स उम्मीद करता हूं कि आपको Take off का मतलब समझ में आया कि Take off का एक मतलब होता है उतारना, दूसरा मतलब होता है उड़ना और तीसरा मतलब होता है छोड़ना। अगर हम बात Take on की करें तो Take on का मतलब होता है जिम्मेदारी लेना, यानी Take रिस्पॉन्सिबिलिटी। जैसे मान लीजिए अगर आपको कहना हो अधिक काम की जिम्मेदारी मैंने लिया, यानी एक्स्ट्रा वर्क की जिम्मेदारी मैंने लिया, तो इस सेंटेंस के लिए आप कहेंगे I took on extra work, यानी एक्स्ट्रा वर्क की जिम्मेदारी मैंने लिया। मान लीजिए अगर आपको कहना हो मैं अधिक काम की जिम्मेदारी नहीं ले सकता हूँ, तो इस सेंटेंस के लिए आप कहेंगे I can't take on extra work, यानी मैं एक्स्ट्रा वर्क की जिम्मेदारी नहीं ले सकता हूँ। मान लीजिए अगर आपको कहना हो मैं इसके चार दिन की जिम्मेदारी लेता हूँ, तो इस सेंटेंस के लिए आप कहेंगे I take on four days for it, यानी इसकी देख रेख के लिए मैं चार दिन की जिम्मेदारी लेता हूँ। तो फ्रेंड्स उम्मीद करता हूँ कि आपको Take on का मतलब समझ में आया कि Take on का मतलब होता है किसी चीज की जिम्मेदारी लेना। तो फ्रेंड्स उम्मीद करता हूँ कि आपने Take वाले phrasal verbs को बड़े शानदार तरीके से सीखा। अगर आप और भी बहुत सारे phrasal verbs का वीडियो देखना चाहते हैं तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मैंने link दिया हुआ है, जिसे आप आसानी से देख सकते हैं।